जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम बात करेंगे अहोई अष्टमी साल 2021 में कब मनाई जाएगी और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या होगा। इसके अलावा हम जानेंगे तारे निकलने का और चंद्रोदय का सही समय क्या है। साथ ही साथ हम बात करेंगे अहोई अष्टमी के दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या गलती आपको इस दिन भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा हम इस वीडियो में जानेंगे अहोई अष्टमी की पूजा विधि और व्रत कथा के बारे में। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें और साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, हिंदू धर्म में अहोई अष्टमी के व्रत का विशेष महत्व है। ये व्रत संतान के लिए किया जाता है। संतान की खुशहाली व तरक्की के लिए माताएं ये व्रत करती हैं और ahoi mata से संतान की दीर्घायु की कामना भी करती हैं। और जिन लोगों के संतान नहीं हैं तो वह लोग भी ahoi mata से संतान प्राप्ति की कामना के लिए ये व्रत करती हैं। अहोई अष्टमी का व्रत कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को मनाया जाता है। ये त्यौहार दिवाली के एक हफ्ते पूर्व तथा करवा चौथ के चार दिन बाद आता है। इस दिन सभी माताएं निर्जल उपवास करती हैं और रात के समय तारे देखकर अपनी संतान की दीर्घायु की कामना करके व्रत खोलती हैं। निसंतान महिलाएं भी पुत्र प्राप्ति की कामना के लिए ये अहोई व्रत रखती हैं। इस व्रत के प्रभाव से उन्हें भी शीघ्र संतान की प्राप्ति होती है। चलिए अब हम जानते हैं कि अहोई अष्टमी के दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अहोई अष्टमी का व्रत पुत्र प्राप्ति या संतान की सुख समृद्धि व दीर्घायु के लिए किया जाता है। इसलिए इस दिन आपको गलती से भी किसी जीव जंतु को नहीं मारना चाहिए। कभी-कभी घर में झाड़ू लगाते समय या सब्जी काटते समय गलती से हमसे छोटे-मोटे कीड़े मकोड़े मर जाते हैं। आपको इस दिन यह गलती नहीं करनी है और इस दिन मिट्टी भी ना खोदें, क्योंकि मिट्टी में भी कई सूक्ष्म जीव होते हैं। इसलिए इस दिन ये गलती ना करें। ऐसा करने से आपकी संतान की आयु क्षीण होती है।
और इस दिन आप बच्चों को भी ना डांटें, ना मारें, साथ ही अपनों से बड़ों का अपमान भी ना करें। अहोई अष्टमी के दिन घर पर सात्विक भोजन बनाएं, मांसाहार भोजन से दूर रहें। ऐसा करने से व्रत का फल नहीं मिलता है। दोस्तों, अहोई अष्टमी व्रत को निर्जला रखा जाता है, इसलिए इस व्रत को निर्जल ही रखें। इस दिन घर में क्लेश ना करें, इससे ahoi mata रुष्ट हो जाती हैं। इस दिन आप तारों को जल देने के लिए तांबे के लोटे का इस्तेमाल ना करें। हो सके तो पीतल या चांदी के लोटे का इस्तेमाल करें। इस दिन दिन में सोना भी वर्जित होता है, इसलिए जिसने व्रत रखा है उसे दिन में सोना नहीं चाहिए। इस दिन आपको दान भी अवश्य करना चाहिए, इससे आपकी संतान को समृद्धि का आशीर्वाद मिलता है। चलिए अब बात करते हैं अहोई अष्टमी की पूजा विधि के बारे में। दोस्तों, अहोई अष्टमी के दिन प्रातःकाल उठकर स्नान आदि के बाद व्रत का संकल्प करना चाहिए। इस दिन माता पार्वती की पूजा का विधान है। अहोई अष्टमी की पूजा की तैयारियां सूर्यास्त से पूर्व संपन्न करनी होती हैं। सर्वप्रथम दीवार पर गेरू से ahoi mata का चित्र बनाया जाता है और सही अथवा उनके बच्चों का भी चित्र बनाया जाता है। फिर शाम के समय पूजा स्थल पर चौकी पर ahoi mata के चित्र के बाईं तरफ पानी से भरकर कलश स्थापित करना चाहिए। कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाकर मौली बांध लें। इसके बाद ahoi mata की विधिवत पूजा अर्चना करके पूरी, हलवे और पुए का भोग लगाएं और ahoi mata की कथा सुनें व पढ़ें। कथा सुनते समय सभी महिलाओं को अनाज के सात दाने अपने हाथों में लेने चाहिए। फिर अंत में ahoi mata की आरती करें। तत्पश्चात रात्रि के समय चंद्रमा अथवा तारों को अर्घ देकर व्रत पूरा किया जाता है। पूजा के पश्चात बड़ों के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लेना चाहिए और अन्न जल ग्रहण करके व्रत खोला जाता है। चलिए अब बात करते हैं साल 2021 में अहोई अष्टमी का पर्व कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें, अहोई अष्टमी 28 अक्टूबर 2021 दिन गुरुवार को मनाई जाएगी और पूजा का शुभ मुहूर्त शाम पाँच बजकर उनतालीस मिनट से लेकर शाम छः बजकर छप्पन मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग एक घंटा सत्रह मिनट की रहेगी और तारों को देखने का समय शाम छः बजकर तीन मिनट पर रहेगा और चंद्रोदय का समय रात ग्यारह बजकर उनतीस मिनट पर रहेगा।
और अष्टमी तिथि की शुरुआत 28 अक्टूबर 2021 की दोपहर को
बारह बजकर उनचास मिनट पर होगी।
और अष्टमी तिथि की समाप्ति 29 अक्टूबर 2021 की दोपहर को दो बजकर नौ मिनट पर होगी।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे अहोई अष्टमी की व्रत कथा के बारे में, जो इस प्रकार है। प्राचीन काल में एक साहूकार था जिसके सात बेटे और सात बहुएं थीं। इस साहूकार की एक बेटी भी थी जो दीपावली में ससुराल से मायके आई थी। दीपावली पर घर को लीपने के लिए सातों बहुएं मिट्टी लाने के लिए जंगल में गईं तो ननद भी उनके साथ चली गई। साहूकार की बेटी जहां मिट्टी काट रही थी उस स्थान पर स्याही अपने बेटों के साथ रहती थी। मिट्टी काटते हुए गलती से साहूकार की बेटी की खुरपी के चोट से स्याही का एक बच्चा मर गया। स्याही इस पर क्रोधित होकर बोली, मैं तुम्हारी कोख बांधूंगी। स्याही के वचन सुनकर साहूकार की बेटी अपनी सातों भाभियों से एक एक कर विनती करती रही कि वह उसके बदले अपनी कोख बंधवा लें। सबसे छोटी भाभी ननद के बदले अपनी कोख बंधवाने के लिए तैयार हो गईं। इसके बाद छोटी भाभी के जो भी बच्चे हुए वह सात दिन बाद मर जाते थे। सात पुत्रों की इस प्रकार मृत्यु होने के बाद उसने पंडित को बुलवाकर इसका कारण पूछा। पंडित ने सुरही गाय की सेवा करने की सलाह दी। पंडित के कहने के अनुसार वह सुरही गाय की सेवा करने लगी। सुरही गाय सेवा से प्रसन्न हुई और उसे स्याही के पास ले गई। रास्ते में थक जाने पर दोनों आराम करने लगीं। तभी अचानक साहूकार की छोटी बहू की नज़र एक ओर गई। उसने देखा कि एक सांप गरुड़ पंखनी के बच्चे को डसने जा रहा है। यह देखकर उसने सांप को मार डाला। उसी वक्त गरुड़ पंखनी प्रकट हुई और खून बिखरा हुआ देखकर उसे लगा कि छोटी बहू ने उसके बच्चे को मार दिया है। इस पर वह छोटी बहू को चोंच मारना शुरू कर देती है। छोटी बहू इस पर कहती है कि उसने तो उसके बच्चे की जान बचाई है। गरुड़ पंखनी इस पर खुश होती हैं और सुरही सहित उन्हें स्याही के पास पहुंचा देती हैं। वहां स्याही छोटी बहू की सेवा से प्रसन्न होकर उसे सात पुत्र और सात बहुएं होने का आशीर्वाद देती हैं। स्याही के आशीर्वाद से छोटी बहू का घर पुत्र एवं पुत्र वधुओं से हरा भरा हो गया। अहोई अष्टमी का अर्थ एक प्रकार से यह भी होता है कि अनहोनी को होनी बनाना, जैसे साहूकार की छोटी बहू ने कर दिखाया था। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।